दोस्तों यूपीएसआई की 25 तारीख की पहली, दूसरी और तीसरी शिफ्ट समाप्त तो हो चुकी है और आज की इस वीडियो में बिल्कुल रियल के क्वेश्चंस जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं, तीनों शिफ्टों के क्वेश्चंस इस वीडियो में करवाए जाएँगे। और आपसे रिक्वेस्ट है कि जितने भी लोग जिनका एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुआ है वो इस पूरी एनालिसिस को देखकर जाएँ, कम से कम 10 से 15 क्वेश्चन उनके ज़्यादा सही होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जैसा कि दोस्तों हमें रिस्पॉन्स मिला है कि जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है उससे संबंधित एक क्वेश्चन दिया गया था, लेकिन चूंकि हमारे पास में ऑप्शंस नहीं है तो हम इसमें बता नहीं सकते क्वेश्चन क्या था। लेकिन ज्ञानपीठ पुरस्कार वाला जो पूरा टॉपिक है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इस पूरे टॉपिक को आप लोग अच्छे से रिवीजन कर जाओ, ठीक है। तो पूरा टॉपिक ये अच्छे से आपको पढ़कर जाना है, एग्जाम के लिए आपको ये याद रखना है। इसके बाद में क्वेश्चन बन रहा है कि श्री कृष्ण का जन्म जो है ये कहाँ पर हुआ था, तो आंसर हो जाएगा मथुरा में इनका जन्म हुआ था। उसके बाद में समास को लेकर एक क्वेश्चन था कि धर्माधर्म में कौन सा समास है, तो धर्माधर्म में द्वंद्व समास है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद में था आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित एक क्वेश्चन था। एग्जैक्टली क्वेश्चन क्या है किसी भी बच्चे ने नहीं बता पाया है, तो ये अभिनय नहीं, ये होगा सविनय अवज्ञा आंदोलन। किसी बच्चे ने अभिनय लिखकर भेजा है, उसी फॉर्मेट में मैंने आपको शो कर दिया। इसके बाद में विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो ये टेंथ ऑफ जनवरी को मनाया जाता है, एग्जाम का क्वेश्चन है। इसके बाद में एक शब्द का प्रयोग बार-बार होना और लेकिन प्रत्येक बार उसका अर्थ अलग-अलग होना, इसमें कौन सा अलंकार है, तो इसमें हो जाएगा इसका यमक अलंकार इसमें पाया जाता है। फिर उसके बाद में है अनुच्छेद 48 ए, आर्टिकल एट्टी, 48 ए, आर्टिकल 48 ए का संबंध किस चीज़ से संबंधित है, तो ये पर्यावरण से संबंधित है, ये आपको याद रखना है। सीट बेल्ट नहीं लगाने पर, सीट बेल्ट नहीं लगाने पर चालान कितने रुपए का काटा जाएगा, तो आंसर हो जाएगा एक हज़ार रुपये का चालान है अगर आप सीट बेल्ट नहीं लगाए हैं। इसके बाद में है कि आ, सिर्फ ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था सीट बेल्ट वाला, लेकिन आपको दो और क्वेश्चन करवा दे रहा हूँ जो कि पुरानी शिफ्टों में पूछे गए हैं। जैसे कि क्वेश्चन है बिना लाइसेंस के गाड़ी चलाना, तो इसमें पाँच हज़ार रुपये का फाइन लगाया जाएगा। अनाधिकृत गाड़ी बिना लाइसेंस के चलाना मतलब पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना आपको भरना पड़ेगा। ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हुआ है। अब देखो एक और बच्चे ने सेम क्वेश्चन भेजा है हमारे पास में कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो ये टेंथ ऑफ जनवरी को मनाया जाता है, ये इसका आंसर हो जाएगा। फिर क्वेश्चन बनता है कि हैंसेन रोग, हैंसेन रोग जो है इसका दूसरा नाम क्या है, तो कुष्ठ रोग को हैंसेन रोग बोलते हैं, यानी कि कुष्ठ रोग का मतलब होगा लेप्रोसी, ठीक है, लेप जो लेप्रोसी होता है उसी को ही हम लोग हैंसेन रोग या कुष्ठ रोग के नाम से जानते हैं, जो कि एग्जाम में पूछा गया है। आईपीसी की धारा चार सौ सत्तानवे पूछी गई है। आईपीसी की धारा चार सौ सत्तानवे पूछी गई है कि वो किस चीज़ से संबंधित है, तो आंसर हो जाएगा शादीशुदा पुरुष किसी दूसरी महिला से शादी करेगा तो अपराध माना जाएगा। ये आईपीसी की धारा चार सौ सत्तानवे कही जाती है। आईपीसी की धारा चार सौ सत्तानवे है कि शादीशुदा पुरुष किसी दूसरी महिला से शादी करेगा तो ये अपराध माना जाएगा। उसके बाद में उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष है अशोक। इसके बाद में आता है पहली बार इलेक्ट्रिक वॉशिंग मशीन का उपयोग कब किया गया था? तो 1907 में किया गया था। 1907, 1907 में पहली बार इलेक्ट्रिक वॉशिंग मशीन का इस्तेमाल किया गया था। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। फिर उसके बाद में क्वेश्चन था कि राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस, नेशनल सिक्योरिटी डे कब मनाया जाता है? तो ये हर साल 4 मार्च को मनाया जाता है। फिर एक क्वेश्चन था आपका जोसेफ साइन, जोसेफ साइन और वर्सेस के सुप्रीम कोर्ट, ये जो केस स्टडी में पूछा गया था Joseph Sine versus supreme court, जिसमें क्या था कि कोर्ट में आईपीसी की धारा चार सौ सत्तानवे की वैधता को चुनौती दी थी, इससे संबंधित है। ये वाला प्रश्न भी एग्जाम में पूछा गया है। इसके बाद में आता है आपका आठवीं अनुसूची। आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा सम्मिलित नहीं है? अब चूंकि दोस्तों आठवीं अनुसूची में जितनी भाषाएं हैं 22 भाषाएं होती हैं, और ये मैं आपको डेली बेसिस पर उन 22 भाषाओं के नाम बता रहा हूँ, बार-बार बोल रहा हूँ आपसे, याद रख लो, एग्जाम में इसका क्वेश्चन पूछा जा रहा है। फिर उसके बाद में आता है आपका अंगुली का तद्भव रूप पूछा गया है, तो अंगुली, ठीक है, इसका तद्भव रूप जो है ये हो जाएगा उंगली, उंगली इसका तद्भव रूप हो जाएगा। इसके बाद में पूछा गया है आपका आदि मुरई किस राज्य की मार्शल आर्ट है? तो आदि मुरई जो है ये तमिलनाडु राज्य की मार्शल आर्ट है, ये वाला प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। सविनय अवज्ञा आंदोलन किसने चलाया था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया था महात्मा गांधी ने। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन महात्मा गांधी ने चलाया था, ये एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है। इसके बाद में क्वेश्चन है आत्मनेपद किसकी रचना है? तो ये अज्ञेय की रचना है। आत्मने, आत्मनेपद, आत्मनेपद किसकी रचना है? तो ये अज्ञेय की रचना है, एग्जाम में पूछा गया है। पहला सरस्वती सम्मान किसे दिया गया था? तो आंसर हो जाएगा ये हरिवंश राय बच्चन को पहला सरस्वती सम्मान दिया गया था, एग्जाम का क्वेश्चन है।
इसके बाद में यमक अलंकार से एक क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद में आता है आपका नीति निर्देशक तत्व जो है ये कौन से आर्टिकल से संबंधित है? तो आर्टिकल 36 से लेकर 51 जो है ये नीति निर्देशक तत्व से संबंधित है। फिर उसके बाद में एक प्रश्न पूछा गया कि पुलिस एक बार में कितने लोगों को गिरफ्तार कर सकती है? अब इसका आंसर कहीं से नहीं मिला है, अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। पंच परमेश्वर के लेखक कौन है? तो मुंशी प्रेमचंद्र पंच परमेश्वर के लेखक हैं, ये प्रश्न पूछा गया है। क्रूरता के लिए कौन सी धारा लगाई जाती है? तो ये भी नहीं पता है। भारत एक संघ है, राज्यों का संघ है, किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो ये अनुच्छेद वन में कहा गया है कि भारत यानी कि इंडिया जो है ये एक राज्यों का समूह है, राज्यों का संघ है, तो अनुच्छेद एक में कहा गया है। इसके बाद में था शारदा एक्ट किस, शारदा एक्ट से दो क्वेश्चन पूछे गए थे। पहला था कि शारदा एक्ट कब लागू किया गया था, तो 1 अप्रैल 1930 को शारदा एक्ट लागू किया गया था। फिर था कि शारदा एक्ट किस चीज़ से संबंधित है, तो ये बाल विवाह से संबंधित है, ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। फिर उसके बाद में सर्वनाम की संख्या पूछी गई है, तो इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो गए थे। यहाँ पर सर्वनाम के भेद नहीं पूछे गए, ये पूछा गया था कि सर्वनामों की कुल संख्या कितनी होती है। तो सर्वनामों की कुल संख्या 11 होती है, जिसमें कि मैं, तू, यह, वह, आप, जो, सो, कौन, क्या, कोई, कुछ, ये 11 सर्वनाम होते हैं और सर्वनामों के भेद नहीं पूछे गए हैं, इसकी कुल संख्या पूछी गई थी। भक्ति काल के कवि कौन है? तो भक्ति काल के कवि चार ऑप्शंस दे रखे होंगे, उनमें से कोई एक होगा जो भक्ति काल का कवि नहीं होगा, पूछा गया है। व्यंजन कौन सा है? तो चार में से कोई एक स्वर और व्यंजन आप लोग पहचानते हैं, जो व्यंजन नहीं है वो आंसर बताना था। संपत्ति के अधिकार से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया है। फिर उसके बाद में एक गीत है जिसका नाम है रंग बरसे भीगे चुनर वाली, इसके लेखक कौन है? तो हरिवंश राय बच्चन इसका राइट आंसर हो जाएगा। हरिवंश राय बच्चन की है रंग बरसे भीगे चुनर। फिर उसके बाद में बाल विवाह से संबंधित एक प्रश्न है जो कि एग्जाम में पूछा गया है। फिर एक प्रश्न पूछा गया है इंपॉर्टेंट डेज के ऊपर, दिवस के ऊपर। क्वेश्चन है विश्व हाथ धुलाई दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा हर साल 15 अक्टूबर को, हर साल 15 अक्टूबर को, हर साल 15 अक्टूबर को विश्व हाथ धुलाई दिवस मनाया जाता है। इसके बाद में आ जाता है स्त्री का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो स्त्री का पर्यायवाची शब्द जो है ऑप्शंस नहीं पता है, लेकिन सुंदरी, कांता, कलत्र, वनिता, नारी, महिला, अबला, ललना, औरत, कामनी, रमनी, ये सभी स्त्री के पर्यायवाची शब्द हो जाएंगे जो कि एग्जाम में आपसे पूछे जाए गए हैं।
फिर उसके बाद में था एक प्रश्न पूछा गया है कि बताओ छठवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो ये लंदन में 1999 में आयोजित किया गया है। विश्व हिंदी सम्मेलन से तीसरी शिफ्ट में एक भी प्रश्न नहीं पूछा गया है, याद रखना। फिर उसके बाद में है एक भिन्न दे रखा, एक संख्या दे रखी है zero point two two two, इसको भिन्न के रूप में बदलना था तो सभी लोग जानते हैं zero point two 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 है, इसको हमने ये पॉइंट हटाया, इसके नीचे वन लिखा, ज़ीरो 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 टू से इसको कैंसिल करेंगे वन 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 हो जाएगा और ये फाइव डबल ज़ीरो हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको कैंसिल करते जाएंगे तो फाइनली आपको भिन्न के रूप में ये संख्या मिल जाएगी। ठीक है, इसके बाद में था सरदार सरोवर डैम कहाँ पर स्थित है? तो ये गुजरात में स्थित है, ये आपको करना है। इसके बाद में था रतिपति, रतिपति का समानार्थी शब्द क्या होगा? तो कामदेव, आत्मभू, काम, मदन, दर्पक, अनंग, पंच, पंचसर, करदम, मनोज, मनसिज, पुष्प, धनवा, मंथ, मनमथ, ये सभी रतिपति के समानार्थी शब्द हो जाएंगे जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। फिर एक प्रश्न पूछा गया है कि भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या कितनी होती है? तो भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या होती है आठ, जो कि एग्जाम में आपसे पूछा गया है। वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो कि बावन, पैंसठ, एक सौ तैंतालीस को पूर्णतया विभाजित कर सकती है? ये एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। फिर उसके बाद में क्वेश्चन है कि पीछे पीछे चलने वाला के लिए एक शब्द कौन सा यूज किया जाता है? तो पीछे पीछे चलने वाले को अनुगामी कहा जाता है। अनुगामी, पीछे पीछे चलने वाले को अनुगामी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। किस रस को रसराज कहा जाता है? तो रसराज कहा जाता है श्रृंगार रस को, श्रृंगार रस को रसराज कहा जाता है। गुरु के समीप रहकर अध्ययन करने वाला क्या कहलाता है? तो गुरु के समीप रहकर अध्ययन करने वाले को हम लोग अंतेवासी के नाम से जानते हैं। अंतेवासी, गुरु के समीप रहकर अध्ययन करने वाले को अंतेवासी कहा जाता है। रूपक अलंकार का एक उदाहरण पूछा गया था, चूंकि हमें ऑप्शंस नहीं पता है तो हम नहीं बता सकते हैं। इसके बाद में था कुल कानन कुंडन मोर पखा उर्पे बनमाल विराजित है में कौन सा अलंकार है? ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है 12 तारीख को सेकेंड शिफ्ट में भी ये सेम क्वेश्चन पूछा गया था, तो हो जाएगा इसका अनुप्रास अलंकार इसमें होता है। अयोध्या किस नदी के किनारे बसा है? तो ये सरयू नदी के किनारे स्थित है। बुलंद दरवाजा कहाँ पर स्थित है? तो ये फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा स्थित है। इसके बाद में था दूसरा विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो मॉरिशस में इसको आयोजित किया गया है, एग्जाम का क्वेश्चन है। यदि एक संख्या का 50% दूसरी संख्या के बराबर है तो इसका अनुपात क्या होगा? तो आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इनमें से विषम संख्या क्या होगी, ये चार ऑप्शंस आपको दे रखे हैं। चांदनी का पर्यायवाची पूछा गया है तो चंद्रिका, कौमुदी, ज्योत्सना, चंद्र मरीचि, उजियारी, चंद्रप्रभा, जुनहाई, ये सभी चांदनी के पर्यायवाची शब्द हैं जो कि आपसे एग्जाम में पूछे गए हैं। अब दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चंस आप यहाँ पर देख रहे हैं, इन सभी का अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो इन सभी का जो पीडीएफ है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर फ्री में शेयर किया जाएगा। वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर फ्री में शेयर किया जाएगा। अगर आप उस पीडीएफ को लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से जाकर आप इसको ले सकते हैं। ठीक है, तो ये पीडीएफ जो है इसको मैं देखो आपको दिखा भी देता हूँ। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं 25 तारीख की पहली शिफ्ट के जो क्वेश्चंस का ये पीडीएफ है, इसको देखो टेलीग्राम पर शेयर करना है। और ये जो दूसरी शिफ्ट के क्वेश्चन है, ये 25 तारीख की दूसरी और तीसरी शिफ्ट के क्वेश्चन इसी वाले पीडीएफ में है। तो 25 तारीख की पहली, दूसरी और तीसरी शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सभी अभी आपको टेलीग्राम पर शेयर किए जाएंगे, टेलीग्राम पर आपको शेयर किए जाएंगे। तो टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको ले सकते हैं 25 तारीख के तीनों शिफ्टों के क्वेश्चंस।